तो यह हमारे पास Samsung का A30 और इसमारे FRP लेगी हुई है इसको आज हम जो है वन क्लिक में अनलोग करने वाले हैं तो यहां पर मैं चल जाओंगा Samsung के टेब में और यहां पर Samsung उपन कर लेंगे यहां पर आप लोग क्या करना है और क्लिक करने से पहले आप लोग क्या करना है फोन को कनेक्ट कर लेंगा तो आप लोग अपन हो जाएगा उस पाद यूएसबी केबल लगा देना है तो यहां पर टेस्ट मोड ऊपन करके यूजबी लगाऊंगा यहां पर देख सकते हो Samsung क्लिक कर देंगे तो यहां पर फोन की थोड़ी से इंफोर्मेशन रीड होगे और आपको एडीबी इनिबल होगा आपके फोन में आप्शन आएगा एडीबी को इनिबल करने का तो आप लोग उसमें जो है अलाव करना होगा यहां पर एक चीज़ घ्यान दिचे कर मैंने ग तो देख सकते हैं आप एडीबी निबल हमारा फेल हो चुक है और यहां पर बोल रहा है एंड्रोइड 9 से कम वाला सपूर्ट नहीं करेगा तो हमारा फोन तो एंड्रोइड 10 है तो यहां पर फेल हुआ पर यहां पर अलाव का आ चुक है मैंने अलाव कर दिया और मैंने उस और यहां पर देख लेते हैं डीबी यहां पर फेल हो गया है वापस निकाला मैंने और यहां पर वापस से फोन को मैं कनेक्ट करूंगा अब यहां पर फेले साल आई आलाव कर दियंगे और यहां पर कनटीन्यू कर द केयम फिर से ऑप्षिन आया मैंने अलाव कर दिये हो और इस्वार जो है साइद हमारी प्रोसेस हो जाएगी तो उसका अगर आप Always पर टिक करके यहाँ पर कर दोगे तो वो बार बार आप लोगे जो एडी बेनिबल करना नहीं पड़ेगा और फेल भी इसलिए आपका दो तीन बार हुए है तो यहाँ पर देख सकते हो इनिबलिंगे डी भी आ चुक है इस बास आयदे सकसेज हो जाएगा तो बहुत चिंबल सी मैथाड है यह आप लोग जिसमें भी अमर्जंसी पर कोड वर्क कर रहा है उस पर पासानी से फर्प अनलोक कर पाओगे देख सकते हो रिमोम एफार पी ओक्या चुक है और हमारा फोन जो है अनलोक हो गया थोड़ा से यहाँ पर वेट करेंगे बैक करेंगे हम इसको और बैक करने में बदे हाँ पर जो है सिलेक्ट करके ऑल्वेस कर देंगे तो हाँ पर उस एप्रिकेशन का नाम नहीं लिखा थ प्लिक करके अल्वेस पर टिक कर देंगे और यहां पर फोन जो है खुन जाएगा जैसे कि आप यहां देख पाओगे हमारा फोन जो है अनलोक हो चुका है तो इस तरीक हैसे आप जो एथर्टी के फार पी कर सकते हो मिलते है नेक्स वीडियो में